गवाई मुझे बोलने के लिए जो मौका भी दिया बड़ी कुश हो लेकिन मेरे जो पुराने जिन्दगी सुनने के लिए भी लायक नहीं देखने के लिए लायक नहीं मालमने सुनने के बाद आप क्या सोचेंगे यह विक्ति कि इससे सेवक बन गया शायद सोच भी सकता है यह पुरुबख नाम के महिमा के लिए मेरे गवाई के आपके सामने में रखना चाहता हूं मैं ऐसे एक परिवار में जन्म हुआ जिस परिवार में एशु के बार में विशेश करके एशु के बार में बिल्कुल नहीं जानते थे लेकिन बड़ी बक्ति के साथ मेरे पालन पॉशन हुआ ऐसे एक परिवार में मैंने जनम हुआ जहां मेरा ग्रैनपॉडर्स मेरे जो नाना दादा सब लोग फूजारी लोगते ऐसा फूजारी है साल में एक बार जब गाव में फूजा होता है तो इन लोग जब आग बड़ा कर उस आग में से उतरेगा उस आंगार में चलना शुरू करेगा चलने से पहले उसको अंदर उतरने से पहले बहुत बड़ा उसी जो फेस्टिवल के लिए बक्री के पाल कर रखा होगा उस बक्री को तलवार लेके उससे एकी काटमे से उसके सीर उड़ा देगा उड़ा कर उसके शरीर के पकड़ के उसके जो गले से जो कून निकलता है एक बुंद भी नीचे गिरने नहीं देगा पूरा पी लेगा पूरा पी कर उसके बाद उस आग उस अंगार में विलुक चलने के लिए शुरू करेगा तब कोई भी उसके पास जाके स्वामी जी मेरे पंदरा साल होगे बच्चा नहीं हो जाएगा नेक्स चेर उसके बच्चा हो जाएगा मेरे बिसनेस में बड़ी नुक्षान हो रहा है तेरह टीक हो जाएगा जो कुछ उस वक्त में जो बोलेगा सब कुछ हो जाता था खुदा का धन्यवादो ऐसा एक परिवार में मैंने पैदा हुआ बच्च्पन में मेरे पपा को बहुत ही आग रहता मुझे बड़ा एक बिसनेस में बनाना चाहिए मेरे पपा का ड्राइप फ्रूट्स के बिसनेस था वो मलेशिया सिंग्यपूर में एक्सपोर्ट करके मैंने में दो बार हो जाके कलेक्शन के लिए जाके आता था इसलिए उनको मन में ये आग रहता मुझे भी वैसे ही एक बड़ा बिसनेस में बनाना चाहिए था लेकिन परमेशर की इच्छा और भी था मेरे आटवा उमर में मेरे पपा मर गया मेरे एक चोटा बाइत है मुझसे छे साल चोटा है मेरे पपा मरने के बाद मेरे मम्मी को चाइन फ किसी के बोलने भी ना चुप चप चले जाती थी ट्रैक्स सो और बार मिलने से उलेकर चुपचप पड़ती थी इस प्रकार मेरे मम्मे के जो बढ़ाई थी इसी कारण कभी-कभी मस्य के बार में कुछ कहानी सुनाती थी कैसा हम लुग प्रार्टन करना चीह कैसे दरती पर जीना चे करके हम दोनों बच्चे को वो सिकाती थी लेकिन अभी इसके जिंदे के विपरित एक गतना हो रही है कि उसके दूसरी शादी मन में वह बात में परता चला वह क्यों शादी नहीं किया उसमें उसको लगबक उमर 27 था 26 था 27 लेकिन उसने दुबारा शादी नहीं करन पूचा क्यों ने किया करने साच्छा होता था क्योंकि जगड़ा करता था मैंने मम्मी के साथ है तरफ मम्मी ने जो बताया थी अगर मैं कि करती ती सदी करने से मही तुम और गप आता वह इसे प्रभु में पालन पोशन नहीं कर सकती थी इसी कारण उसने नहीं की उस कुर्बान को बात में उसको बढ़ाए क्यों मैंने समझा है परमेश्यर के नाम को सुरी हो इस प्रकार मेरे पपा मरने के बाद मेरे मम्मी ने मुझे और मेरे बाए के दोनों के लेकर हम जब बच्छा होने कारण आज साल का लड़का होने के कारण जो भी मम्मी बुलाने से उसके साथ भी बैठके चुपचा प्रात्न में बैटेगा मेरे नाना जब फूजा करो में बुलाएगा उधर भी जाके फूजा करता था इसी प्रकार मेरे पालन पोशन हुआ जब मै है स्कूल में एंट्री हुआ 8085 हुआ सेवंध स्टनर जब आया वह फुरा आवरेज में आया 40 45 किस प्रकार आने लगा किस प्रकार पढ़ाई में में गटने लगा बढ़ाई गटे होने के कारण मेरे गर में जाइन फैमली था मेरे मम्मे के गर में भी आठ लोग थे सब लो बहुत कुछ मुझे जितना निच्छा करके बोलना चीए वह से बोलते थे मैं भी वही सही था परमेश्यर के नाम का सुधी हो चीसे की सेवंध और एट स्टनर में गया मेरे मन में आ गया इस संसार में जीना है तो बड़ा गुंडा होकर जीना चीए कि नार्मल एक विक्ति अब आशिकना शुरू किया जितना मार्शियलाच था चीट फॉदेट माक्सिमम ने तो पर विक्ति हैस्ट लेवल तक मार्शियलाच मैंने इस इसमें ऐसे इसे मार्शियलाच से की एक इनसान को नजर से कड़ा कर सकता हो और एक इनसान का पैर को बड़ा जो उंगली के चलन मेरे दोस्ती संकती देखने से कोई भी डर जाएगा ऐसे ही इस मार्शिलाइट सिखने के बाद मैंने के सोशल और के समान करने लगा अगर कोई के लड़की किसी भी जो मुसीबत में पस गई उसको बचाना है आके बोलेगा भाया वो मुझे टीसिंग करता है सिर्फ उसक कुछ सवाल नहीं है या वो किसके बैटाए करके भी नहीं देखता था जाके ऐसे कई लोगा हड़ी में भी तोड़ा था परमिश्यर के नाम को सुद्यों इस प्रकार मैंने जा आगे बढ़ते जा रहा था आगे बढ़ते जाने के समय में प्रती दिन मेरे मम्मी के डूटी नहीं तो इनको इस दर्थि से उटाव यह शुकर नाम से मागती हो आमें इतना मैंने डाटता था तो तूँए एक मां है क्या बेटा का अच्छा पढ़ाई होना छी बिसनेस होना छी अच्छा शादी होना छी अच्छा परिवार होना छी यह परारतन करती सुबह शम्द आम रोज यही सुनते जाते प्रार्तना इसलिए मुझे बाग जाता था इसलिए ममी हाथ पकड़के उसके गुपने के नीचे मेरा हाथ का रख कर प्रार्तना करती थि भच नहीं सकता था फिर भी पपा ने यह मम्मी के तसलिदेना चेह करके मने के आदिन में कुछ दिन रहा उसके बाद मेरा मार्ग बहुती पुरूर और गिंबीर होकर बढ़ने लगा यहां तक कि बाम्बे में कुछ कवर मिला है दाओद इबराहिम करके गादमी है उसके अंडरवल्ड डान के साथ जो लोगों के रेक्रिट्मेंट होता है उसके लिए कास करके मार्शिलाद सिखने वाला उनको बहुत जरूरी है मैं यहां तक सोचाता भी यह गर चोड़ के हमारा देश चोड़ के विदेश में चले जाएंगे जाके वहां जाके ऐसा पाइसा कमाना है गुंदा होकर रहे ना ची लेकिन प्रभू का मर्जी और कुछ था इस प्रकार मैंने आगे बढ़ते जाने के समय मेरा तेंथ स्टेंडर करतम हो गया पड़ाय में में पहले जीसे पुला बहुत पीछे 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 हटते जा रहा था इंटलेक्शुल इंटलिजेंस बोलने से जीरो था बिल्कुल जीरो कुछ भी नहीं मालूम मैतेमेटिक्स अलजिब्रा देखने से बहुत मुझे लगता था जो ब्लैकबर्ड में वैट लाइन रहता है कुछ समझ में आता था जहां तक मैंने नब्बे हंडर्ड जब लेता था वो अभी मेरे समझ में बिल्कुल नहीं आता था फिर भी संतों को और मेरे माँ का आसों के कारण प्रातन के कारण की कदम आगे बढ़ने लगा बढ़ने लगा उसके बाद मैंने आई टीए में एलेक्ट्रिकल इंजिनिरिंग किया प्रबने मोजे मदद किया यह तिन स्टांडर के जो फैर्वल के दीन में कतम हो गया सब लोग एक मूवी में गया हिंदी नहीं मालम मातुर बाशा चोड़कर आपकुछ बाशा नहीं मालम है हिंदी पिक्चर आया सब लोग देखने के चला हम भी जगमस्ती में जाके देखने के लिए लाइन में जब शुरुआ तो ओपनिंग देता खड़ा रहने के समय पोलिस लगती चार्श शुरू हो गया वो लगती चार्श जाए साथ एक बार जो गुटने के निशे मारते जा रहा है जितने लोक मारक आया वो निचे लुटकते गिरते गिरते जा रहा है इंस्पेक्टर भी आ रहा है कांस्टबल भी आ रहा है मारते मारते आ रहा है जब मेरे बारी आया मैंने इतना चिलाया वह एशु मुझे बच्छा ले करके मैंने चिलाया क्यों चिलाया मुझे नहीं मालम है लेकिन मैंने चिलाया चीज वोफ पश्चाते रहता हूँ उसको मारके मारके बात में जीब के पास आया dépियाना में तेरा वोणa क्रिष्टीन है आपे 30 अभी नहीं बोल सकता हुं आपने से क्यूंदर आया करके भूचाएगा नहीं बोले से ये शु मझे बच्छा यह क्यूंब चार को भी भूचेगा दोनों के बीच में लतकते रहा उसने बोला तो जो नाम लेके पुकारा वो नाम ने तुम्हें तुझे बच्चाया था पता चले इस नाम है इस सभी सामरते क्या है चला अच्छी बात है तुरां अपने जीतने से एक गिडियंस का न्यू टेस्टमेंट अलांग विथ सामस और प्रावब्स दोनों एक सब्सक्राइब करना हाँ इंग्लीश मिडियम में क्या नाम के लिए कुछ इंग्लीश नहीं जानता हम फिर भी कोलो कोला है सामस वन वन बजन एक एक का उसने पढ़ने के लिए बोला पापियों को मार्क में नहीं रहना चाहिए करके उस तीम शब्द है बोला यह बच्चन को हमेशा पालन कर तो यह शुकर नाम जो लिया इसी कारण तुने बच किया कभी इसे जगा पर नहीं आना चीए तोड़ा सा एक असर पड़ा कि मैं जो कर रहा हूं कुछ गलत कर रहा हूं और यह नाम ने मुझे बचाने के लिए आज तक मेरे पीछे आ रहा था इसी कारण मेरे माँ भी मेरे लिए प्राप्तन करते रहती थी थोड़ा कुछ अक्कल आने लगा परमेश्यर के नाम का सुधी हो फिर उसके बाद मैंने आई-टी शुरू किया आई-टी में जाने के बाद बिच बिच में मीटिंग में जाता था बिच जाने के समय की सभी बैक्टिसम् इसलिए कई प्रूर काम में जाने में पाप करने में थोड़ा धर लगता था इस प्रकार मेरे जिंदगी बढ़ने लगा आईटे में इंजिनेरिंग पास ओड़ करके आ गया कही सब पास किया नहीं मालमें वो भी में एक गवाई में बोलना चाहता हूं फूर्थ एर में फाइनल मेरा तेरी एक्जाम था तेरी के पहले मैं आईसा अंदर जा रहा था कुछ दिमाग में नहीं रहता है मुझे क्या करना मालम नहीं पस्ट बेल रिंग हो गया संबडी स्विश्परिंग इन माइस कोई ना कोई मेरे कान में कहीं से गुंचता है पेज चान और उसकेका सबस्ट्स देखा रखा सेकिंड बदा ंदर रखके चला गया अंदर जाके जब कॉस्टिन बेपर लिया पांच कुछ रबीपे लिया उसमें एक आपशन जोचार कुस्ट्ञें वोच सुना उसका अंदर है मैं डीके चक्त होगाँ वैं किस नहीं मुझे बताया कि इस अभी डिस्टिंक्शन में पास होने के लिए प्रोबो ने मुझे मदद किया परमेशर का नाम का सुरी हो इस प्रकार जाने के बाद कुछ दिन के बाद टामलाट और एलेक्टिन के बाद मुझे नोकरि मिला उसके इंकार करके फिर मिझरा कोट्स करके जो सुता का वब लोग देखा होगा sa करके उसमें एलेक्ट्रिकल सूपरेजर होकर काम मिला उसमें भी तोरा दिन जाके फिर वापस बार आया एक प्रिंटिंग प्रेश शुरू किया प्रिंटिंग प्रेश शुरू करने के बाद उस प्रिंटिंग प्रेश में लंच ब्रेक में हमारा जो बहुत एक फ्रस्ट्रेशन है कहताश एक उदास आने लगा जी के तो क्या फाइदा है इस बहुत जीने इतनी जी निराश आ गया बहुत ही निराश हो गया एक दिन मैंने सोचा था जीनी से बढ़कर मरना होता में परके बोल कर फ्रक के में विसिटिंग आड़र रखा है रखके मैंने चला गया किसी जाता है वो आएशे ऐसा एक मेडिकल कॉलेज था उसके मोर्चरी रूम के साइड में चल रहा था ऐसा बीच बीच में हाइवे में रोड में चल रहा था अगर कोई ट्रका के मारेगा सीधा उटा के दर मोर्चरी में डाल देगा इस्टिंग कारता है गर में पता कर लेगा करके करके मैंने जो आसे याहिते तुम इस बीटिफुल टमिल सांग मैं तेरे द्वार पर कड़ा रहे के कट कड़ाता हूं तू तेरे द्वार कोले गया क्या अंदर से आवाद सुन रहा था एक लांदर के जरत कर एक आदमी और दो सिस्टर लो का इसा बैट के गाना गा रहा था मैं इसे ध्यान कोलना है इस प्रकार सोचके सोचके उसके बात उन्लेग प्रार्पन पाइंट शुरू किया आज के बहुत सरा जवान लोगे अपने जीवन के मकसद को जानने बिना उसके कितम करने के लिए जाता है परमेशन उनको बचाने के लाप पने करेंगे ऐसा लगा कि हाथ दोड़ लेकि छाती में मारने के सम आब गरrob राग चला गया रातपुरामजीन विटकुल शांती नहीं था क्यों यह इसे लिवाच करते हैं किवह इसा बोलता है नेक्सट डेज जाकि वो सब गर क्या है कर कें आंदर आया अंदर आने氣 के में यह यह शेवक था कुछ लोग जानते पस मैं नीचे गर गया फिर मुझे पकड़ के उठाया तो कल शाम को इदर आके खड़ा रहता था था ना फिर आओ भी छक्कर आने लगा हम तेरे लिए चे मैने से प्रार्तन करते रहते हैं मेरे नाम को तुमारा माँ चुपके चुपके कद्षें एदर आके अपने बोच को बोले की जाती थी हम लोग प्रार्तन कर रहते हैं इसी कारण को रात को तुधर खड़ा है करके आत्मा हमें प्रगट करके दिया इसलिए कल रात कुरा मैं और मेरे दोनों सिस्टर्स बैटके हम लोग प्रार्तन कर रहे थे परमेशर के नाम को सुधी हो इसमेंसे मैं बोलना चाहता हूं मां लोगों को प्रार्तना उनका आसु कितना गिंबीर है कितना उस काम करता है करके मैं बोल सकता हूं परमेशर के नाम को सुधी हो आपको बच्चों लोग भी कभी कभी ऐसा शरारती करने चाहिए आज सुबहा के प्राप्तने कि जी कभी ना कभी एक दिन परमेशर से पकड़ेगा परमेशर के नाम के सुधी हो वहां से मेरे जिंदधी में एक कदम महीं से मोड़ कर आने लगा उसकी बात मैंने जब कभी हमा वहारा जब टीचिंग चलेगा उदर आत्मा में बरेगा हमाटमां बरेंगे उदर लुग टीचिंग चलेए ऐसा रहेगा इदर ब्रदर कुछ को से पूछ रहा है तब वहां से एक लड़ी की बहुत शुवानी कर रहे है बहुत वह कैसा करना चाहिए मेरे बेटी बेटी ब भियां दिया ग्यां देने के बाग बोला वेटाये तेरे लिए करके बोला उसे दिन से में यूड मितिंग जाना बंद कर दिया क्यों इन लोग जाने से पकड़ के दुबाएगा अभी शुक पाने के लिए बोलेगा फिर लेक्स टाया सेवा हम तो बड़ा बिसनस्मन बनने प्रिंटिंग प्रस्ट पी चालू किया हो निदा मालिक बनना ची जब कभी जाएगा दौस्वानी होगा तेरा बुलावटे उसकी बाद हम मदरे में मेडिकल कॉलेज में हम रात को प्राप्तन करने के लिए जाते थे प्राप्तन करने के समय बहुत बड़ा स्टूडंस अब प्राप्तन रहेगा प्राप्तन मेरे मेरे मामा का साथ बैठता था तब कोई ना कोई से अवाज सुनाई देता था मेरे बैटा तू मेरे सेवा कर अंकोल के देखता था अगल बगल में कोई नहीं रहता था मेरे मामा को आप कुछ बोला क्या नहीं बोला इस प्रकार जब रहता था लेकिन मैं अभी शेक नहीं पाया छे मेना हो गया एक बार 83 और 84 में अच्छोड उस समय में मेड्रास में की यूथ मीटिंग था उस समय अड़यार में बाइस खिलिस में गर्ल्स रहता था सनिवार हम दोनों को जोड़कर बाइस और गर्ल्स एक साथ रहते थे उसमे में सनिवार के एक टैरी मेटिंग लांस टैरी मेटिंग हमारा लेट पास्टर केसी वरगी उस प्रार्थन चला रहा था टैरी मीटिंग कितने लोग अभी तक अभी शेक नहीं पाया हम तो देखेंगे ना पीचे आगे सब देखो कोई नहीं उट रहा है हम भी चुब बैट लेकिन जब आके बैटा है वान पूरा वे इंगल्मी दिल वंदर मर्दन टेट वस्ट संग यूट मिटिंगे संग ता जीसा में लोग गाना गया जो बासा नहीं जानती थी पंजाब लड़ी के अभी शेक पाया मैं इतना शर्माया नेक्स्ट यांसे बागने कर तयार होना चाहे करके मैंने सोच लिया थैरा लोग अभी शेक पाया लास्ट दो लोग है उसमें मैं और एक लड़का है फोड़ी देर के बात हो भी शेक पाया फिर पास्टर मेरे पास आया परमेश और तुमको सेवा करने के लिए बुलाता है मैं आंग कोल के इस विक्ति के किसा पता चला मुझे पुरुझ सेवा के लिए बुलाता है करके तेरे बॉक पक पर्स निकॉलो आई सोचा अभी शीक पाने के लिए परस देना पड़ता है करके में लेकिंट पर्स दे दिया। पिर उसके बात मैंने एक चोटा से रिंग भी पहना आथा एक माइने चेन भी पहना ओभी निकाल दो यह तो बुरा है फर्स देगा लेकिन सौना कर से देगा देदे में वापस से लेका करके बॉला चलो वापस मैं इसे चलो पलबार ने करके दे दिया तीन मिनित बाकी है डेदे कान में आकि पास्ट वोल गया तुझे प्रभू सेवा करने क्लिए बुलता है ब विचार मेरे मन के दिल के गहराई में जब आये था उटा के फेक जा गया पेपर के समान उसके बाद क्या हुआ क्या नहीं हुआ मैंने जानता हूँ बहुत में अपने आप में नहीं था परमेशर के नाम के सुधी हो पता चल गया प्रभू मुझे अभिशे किया इसलिए को उसके सेवा करने के लिए परमेशर के नाम के सुधी हो इसलिए रीति से मैंने सेवा में आने के समय भी बहुत कुछ मेरे जिन में रुकावट आया था क्योंकि मेरा Grandfather उन लोग कोई उस उदार में नहीं था इसी कारण में आने में बहुत बड़ा रुकावट था Electrical Engineer ने पढ़ने के कारण उस पढ़ाय के नाम से मुझे एक Otis Elevation से Elevation के Company से एक Call Letter आया था उसी के नाम से ओल लेटर दिखा के मैंने सीधा चला गया च्छने सेवा में आने के लिए मैंने रवाना हो गया परमेशर के नाम को सुधी हो सेवा में जब आया तब से लेकर परमेशर मुझे कदम पर कदम सिखाने लगा ट्रेइनिंग के बाद स्टम्षित में बोलता हूं और एक दिन वहां का सेंटर पास्ट वीम्flanzen और कुषि ही की बात है हमारे सेंटर मदर भी उधर सिस्टर थी उस ताइम परमेशर के नाम को सुधी हो तब पास्ट वीम्तामस एक बार ऐसे कहने लगा हाथ में दो रूपिया दिया बेटा बस्टाप में जाके पूछना ये बस साइन जाएगी ये बस ये बस साइन जाएगी मैं बैहाट करते जा भूआ था बैहाट करते जा रहा था जीसा बस्टाप में पहुंच गया तो पॉस्ट वह गया जो पर बस साइन आएगी नहीं जाएगी बोला नहीं नहीं आना चाहिए आएगी वह कोई बस जाते रहा जाते रहा जाते रहा पर पान दुकान अलब बैसाप कहान जाना है वापस किया बैट के जा रहा था अभी साइन कहां आए हमको क्या मालम है अभी कांटेक्टर के बोलना पड़ा है मुझे साइन उतरना चाहिए बस भी काली है एक शाम को एक काटेज प्रेयर के सीजी स्कॉर्टस करके उदर है उदर का प्रेयर चलाने के लिए मुझे बेज रह है पास में बैटाओ आदमी बिल्डिंग यह बिल्डिंग नहीं साइन हास्पितल साइन पोल यह साइन है क्या साइन स्थाप तो चला गया यह तो हास्पितल आ गया करके बोला अरी वाद मुझे तो उतरना है माई समें इंगलिश मिक्स करके I Climb with down dumb dumb को बहुत कुछ बोला ह किसी के पूचे क्या पूचो किसा पूचने मालम नहीं मुझे मैं उतरने के बाद पूचा सायन हार सायन बोला बस अर उसके पहले कहा गया ता है जिस टाप में उतरेगा वहां लोग तेरे लिए इंतजार करेगा वो तो स्टाप तब बार हो गया कर फेसा चैपर प्रमेशयर के नाम को सुध्य हो बात में हैं मेरे हाप में जो 50 पेसा जो था हो काइण डालके बात कर सकता था उसके मैंने एक शॉप में जाके पच्छास में में डालके काल किया उन लोग हलो हलो बोला कोई सिस्टर उटाया खोन बेकार आद में करके उन लोग फोन भी रख दिया अधास पच्छास पेसा भी आउट अभी क्या करनाम को मालूम नहीं है परमेशर के नाम को सुधी हो उसके बाद इतना रोया इतना रोया शर्मी थी यूनिफार में करा रहेकर साइन कर रोर पर करा रहेकि मैंने रो रहा था मेरे पिछे कोई एक आदमिया के से टैप किया पूचा है मेरे मातर वाशम पूचे तुमके कहा जाना है ना चलो मैं तुमको लेके जाओंगा जिस आदमी ने मुझे इन्वेट करने आया शायद वह होगा करके इसे पकड़के ले जा रहा है बहुत प्यार से बात करते जारा तो मैं इसके चेरा तक नहीं देखा पूचके जा रहा था एक तरफ से दुख के एक तरफ से बहुत खुशी भी है एक आदमिया वह विक्तिक ह जो आवाज जो है अमारे लेट पास्टे एसपी एनस्ट का आवाज था इसके बार में चिंता नहीं करना चे होता है सेवा में सबकुछ होता है लेकिन हमारा प्रभू हमारा साथ रेकर मदब करेगा बोलके बोलके देखो वहीं सीजी स्कॉटर से सब लोग उदर कड़ा है अदर अच्छा मुझी करके ब्रदर का गर में मीटिंग था उसके मिसस का तब ही टीक नहीं था इसलिए प्राइब प्राइब ने मीटिए देखा तो सब लोग उदर है चस्टीस विक्ति के टैंक्स बोलेंगे करके मोड़ के देखा नहीं हो कोन है वो मुझे मालम नहीं है क लेकिन इस पास इस पीएनस का वाच था इतना शाक हो गया मेरे सेवा का शुरुआत में इस अन्य देश में मेरे साथ लेकर के मैंने निक्षे करके आगे बढ़ने लगा इस प्रकार वहां का सेवा आगे बढ़ने लगा आप उसके बाद जायेगी आएगी वह सब कुछ अस बस बड़ी कुशी के साथ सेवा कर रहा था ज़्यादा दिन नहीं बिताया प्रुब ने उससे गोश्ला के हिलाने लगा मुझे उटा के कराड और कराड से कॉलापूर ट्रैंसर हो गया दीपर महारास्टा कच्छा मरात्य बोलने वाले लोगे मैं उनके बीच में जाके क्य आप बात करो हिंदी भी बोलता नहीं इस प्रकास सेवा करने के समय हमारे फेटोम को चोटा से कंस्रिक्शन के सेवा चल रहा था उस कंस्रिक्शन के टाइम में मैं फेटोम से हमारा जो काना नगर करके जगा था लगभग तीन चार किलोमेटर के दूरे प्रती दीन उदर का जो विश्वास लोगा कि मुझे नास्टा करने के लिए लेगे ब्रैदर अम्चागरी यह अम्चागरीन जेवन जेवन रहे क्या तुम्हीं आई सब भूचते थे अभी जितना बोलता है उसमें मालूम नहीं था फिर उस प्रकार हरो जो गर में जाता था तामिल में प्रार चाही है तीन दिन डेडलेंड रखा है मदर के बोल दिया उस्टें मदर मार्गरे करके मदर थी मेरे साथ वो बलता है ऐसा कुछ तुम सिक नहीं सकता है कि भी तना डाउन कर दिया मुझे तो कभी नहीं सिख सकता है करके बोला मैं बला प्रूब अगर एक अपड़ा मैं तीन दिन फास्टिंग में रहने लगा पहला दिन दूसरा दिन बुक कोल के देखता था बोड़ देखता था कुछ समझ में नहीं आता था लोग जो बोलता है सुनने के लिए आगर रखाता हो भी समझ में आता था तिसरा दिन रात को लगबग दस बजे पुरा गिती में टान कर बैटा था था फिर भी एक आशा था प्रभू तू बड़े अनो का काम करने वाला है यारा बजी गया सारे ग्यारा बजी गया उतने पर कड़ा रहा आल आफ देडन बहुत बड़ा एक आवाज आंती दुफान लाइटनिंग तंदर बहुत बड़ा बारिश गिर पीरफ टुटा के वाल था मैं मिडल में लगबक साथ-अफूट के डिस्टंस में ता इतना बड़ा एक ब्लैक कोब्रा काला नाग उदर आकर इसा कड़ा है मैं सोचा मांगा है बाशा बेजा है काला नाग परमेशर के नाम को सुद्य हो मैं क्यों मांगना चाल यह वाज़ लिए मुझे देखने के लिए मैं पलाना पलाना इसे बाशाय के लिए मांगा है लेकिन यह आया नागराजा ने आया यह मेरा अंत है पैसा वहां वहां पर रखा है मिस्तिर लों को देना चे सेंटर पास जबमनिता उनको भी देना चे करके पूर अचीटी लिकर युवास कि तेरे हाथ में सोब देता है अंपरोजी कल लोग क्या सोचेगा अरे पादरिकर साफ में काटा है बिच्छारा सौथ इंदिया साइए इधर साफ काटके मर गया प्रभी एक गवाई सुनने के लिए मुझे बेजा है कि बहुत मन में हाथ उटाया 11.45 तक मेरे में होश में उसके बाद क्या हूआ मालम नहीं उसके बाद मैंने मेरे दर्शन में इसा जब देख रहा था एक डाक जगा पर एक चोटा सा लाइट आया ब्लैक बोड़ आया हाथ का इतना पीस आके मेरे मातर वाशा में लिखता है मराक्टी शब्द बीविनों को मीत तुजा बर अबर फिर ना टाइम भी दियो दरो मत में तेरे साथ हूं एज जो सब्दे लिखते जा रहा था मैं पढ़ते पढ़ते जा रहा हूं इतना ही मालम है उसके बाद क्या हूँ मुझे नहीं मालम है देना एक एम तो मैंसल जिब मैं अपने आप आया आगे अगा उतने पुर अभी भ मौनिंग तीन पच्छा सो रहा था प्रेसिंग के टाइम है मैं साथ को भी बूल गया सब कुछ बूल गया प्रभू तुनी दिया नया दिन के लिए धन्यवाद करके बोलके सो गया साथ बजए अस यूशल तीन दिन फास्टिंग करतम हो गया जो नेक्स्ट टेने बिलीवर दन्यवाद दे दोस्ट करके मराटी में जीसा पानी अंदर पानी के अंदर मच्छली डिटेहरती वही सब फ्लो आने लगा मुझे मालूने में कौन सा बाशा में प्रार्तन गरता हम लास्ट में ये शुच्चना वाला मांगते मनों एक करके जब बोलके कतम किया आंग कोला कर दर्य लौक जोड़ा है कि उसके पाथ मिन वरत में मराटी में प्रार्तन किया प्रमीशयर के नाम को सुधिया गुजराती मदर, वो मुझे गुजराती सिखी गुजराती और मराटी दोनों में भी मैं प्रचार करने तक शुरू किया था परमेशर के नाम को सुधी हो इतना हिम्मत बढ़ने लगा, कहां भी क्यों ना जाये प्रबु हमारे साथ रहेगा, उस देश के बाशा में देगा करके विश्वास के साथ मैंने आगे बढ़ने लगा, यहां तक प्रबु ने मुझे संबाला कि इपरकर कर रोग बिमार परिशानी जब आने के समय प्रबु मेरे साथ रहेकर, राजा होकर, राजा होकर यहां तक मुझे ले आया, अंतर तक वो चलाएगा, पिशिश करके मेरे एक जो गवाई के सुनने वाला भाहि बहनों, इतना है मैं बोलना चाहता हूँ सेवा मैं इसा होता है, इसा होता है, करके ओह मत देखना क्योंकि जब मैंने लास्ट में, जो ट्रेइनिंग करता होके मेरे गर मुझे बेजा गया, वापस में चेन्ने आकर बांबे आना था, इंडर डिस्टन्स में, एक आदनी, 1966 में सेवा मैं आके गिर गया, वो मेरे पीछे बिर्ट मुझे मालम नहीं था, वो इतना सेवा का जो नहीं आया, जो कड़ा रहता है, मेरे सामने है सन, आइडल होकर, एक एक एक्जेम्पल लाइफ होकर मेरे सामने है, उनके देकर मैंने आया हूँ, प्रभु मुझे बलाया, इस सेवा करने के लिए, प्रिये बाइब लोग, आज तक प्रभु ने मुझे संभाला, उसकी बव उससे पहले, परमेशर को जो बलाहच जब मिलने से, परमेशर आपके साथ रहे कर बड़े और महान काम करेगा, उश्वास करके आगे बड़ी प्रभु आपका आशिश करेगा, मुझे गवाई देने के लिए मौका दिया हूँ, परमेशर को एक और बात धन्यवाद करके, म वान परमेशर करेगा, मुझे आपके साथ इब मुझे प्रमेशर काम करेगा, मुझे भीजिए रहे हूँ, परमेशर करेगा दिया है, मुझे बलाहँ।